हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग phonepe पर अपना जो वॉलेट है उसको अनलॉक करना चाहते हैं और आप लोग जो वॉलेट लिमिट है उसको इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो कैसे आप लोग अपना phonepe wallet का जो KYC है उसको कंप्लीट करेंगे और कैसे आप लोग अपना जो वॉलेट है उसको अनलॉक करेंगे और कैसे आप लोग वॉलेट का यूज करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं पूरा जानकारी दूंगा, तो वीडियो को एंड तक आप लोग जरूर देखिएगा। अब दोस्तों phonepe wallet KYC complete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में आपका phonepe एप्लीकेशन ओपन करना है। अब दोस्तों एप्लीकेशन जब आप लोग ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ से साइड में अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जैसे ही आप लोग प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पेमेंट मेथड्स में एक ऑप्शन दिखेगा phonepe wallet का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। और दोस्तों जैसे आप लोग phonepe wallet के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं unlock full wallet benifits, मतलब आपको वॉलेट का फुल बेनिफिट्स उठाने के लिए इसको अनलॉक करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर कंप्लीट KYC का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते ही यहाँ डॉक्यूमेंट टाइप में आपको डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करना पड़ेगा कि किस डॉक्यूमेंट से आप लोग अपना जो KYC है उसको कंप्लीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों PAN card, driving licence, voter ID card, passport, आपको यहाँ पर चार डॉक्यूमेंट मिलेगा। तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट रहेगा आप उससे अपना KYC कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों पहले ही मैंने अपने एक अकाउंट का KYC अपने पैन कार्ड से कंप्लीट कर लिया है। तो मैं जो तीसरा ऑप्शन दिख रहा है वोटर आईडी कार्ड का, उसको सिलेक्ट करूंगा। और दोस्तों यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड सिलेक्ट करने के बाद या जो भी डॉक्यूमेंट आप सिलेक्ट करेंगे तो आपको अपना डॉक्यूमेंट आईडी और आपके डॉक्यूमेंट पर जो भी आपका नेम रहेगा उसको डालना पड़ेगा। तो चलिए मैं अपना डिटेल्स यहाँ पर डाल देता हूँ। और दोस्तों आपको अपना इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डालने के बाद नीचे सबमिट का जो बटन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं अपलोडिंग KYC डॉक्यूमेंट, तो आपका जो KYC रहेगा दोस्तों देख सकते हैं एक मिनट भी नहीं लगा और मेरा जो KYC है सक्सेसफुल हो चुका है। अब दोस्तों ये जो KYC है आपका मिनिमम KYC है। अगर आप लोग अपना वॉलेट का फुल KYC करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन ओपन होकर के आ जाएगा अपग्रेड वॉलेट का। तो अगर आप लोग इसको अपग्रेड कर लेते हैं तो आपको जो लिमिट मिलेगा वॉलेट का वो दो लाख रुपए तक मिल जाएगा। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ अपग्रेड वॉलेट के ऊपर और यहाँ पर देख सकते हैं वाई अपग्रेड माई वॉलेट, मतलब मुझे अपना जो वॉलेट है उसको क्यों अपग्रेड करना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं top up with up to two lakh, मतलब दोस्तों अभी जो मेरा लिमिट है दस हज़ार रुपये है और जैसे ही मैं इसको अपग्रेड कर लूँगा तो मुझे दो लाख रुपए तक रखने का जो लिमिट है वह वॉलेट में मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरा फ़ायदा होगा withdraw money to your linked bank account. और दोस्तों वॉलेट से मैं डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में पैसा विड्रॉ भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको अपग्रेड करने के लिए पांच इजी स्टेप्स दिए हुए हैं। पहला आपको पैन कार्ड डिटेल्स वेरीफाई करना पड़ेगा, आधार कार्ड डिटेल्स वेरीफाई करना पड़ेगा, एड्रेस, पर्सनल डिटेल्स और फिर वीडियो KYC करने के बाद जो आपका वॉलेट है वह अपग्रेड हो जाएगा। और दोस्तों वॉलेट अपग्रेड करने का जो प्रॉपर वीडियो है मेरे चैनल पर मिल जाएगा, मैं उस वीडियो को आई बटन पर लगा दूंगा, आप लोग वहां पर जा कर के भी उसको देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं दोबारा से अपना जो वॉलेट है उसको अपग्रेड नहीं कर सकता हूं क्योंकि मैंने जो अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड है वह दूसरे वाले अकाउंट में लगा के अपना जो वॉलेट है उसको अपग्रेड कर लिया है। और दोस्तों अगर आपको वॉलेट अपग्रेड करने में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझे instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपको मिनिमम KYC करना है, आपके वॉलेट का जो लिमिट है वह दस हज़ार रुपये तक बढ़ जाएगा, तो आप लोग अपने वॉलेट में दस हज़ार रुपये रख करके उसका यूज कर सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ बता देता हूँ कि जो वॉलेट का पैसा रहता है वह केवल आप लोग phonepe के बिजनेस क्यूआर पर ही पेमेंट कर सकते हैं। किसी के जो पर्सनल क्यूआर कोड होता है, जैसे बैंक अकाउंट लिंक है उनका, और phonepe मोबाइल वाला जो एप्लीकेशन होता है वहाँ का क्यूआर कोड अगर आप लोग यूज करेंगे तो वहाँ पर पेमेंट नहीं होगा। तो अगर मान लीजिए आपका वॉलेट अपग्रेड हो जाता है और पेमेंट नहीं हो पाता है तो हर जगह पर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बिजनेस क्यूआर पर जो पेमेंट करेंगे वह आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप लोग phonepe का जो मिनिमम KYC है उसको करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से अपने किसी भी डॉक्यूमेंट का यूज करके कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पर, तब तक के लिए टेक केयर।